Hey guys, welcome to my channel, it's me Shruti Mishra. So guys, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट का रिव्यू। एंड गाइस, इस प्रोडक्ट की रिक्वेस्ट भी मुझे काफ़ी आ रही थी। सो, कुछ दिन इसको ट्राई करने के बाद आज मैं शेयर करूँगी अपना हॉनेस्ट फीडबैक। एंड गाइस, ये है प्रोडक्ट हमारा बायोटिक ब्रांड से, Biotique clear improvement vitamin C and S P F thirty face cream illumination. So guys, जैसे कि आप मेरे ड्रेसअप से जान सकते हैं कि विंटर स्टार्ट हो गई हैं, तो विंटर में ज़रूरत होती है एक ऐसे ऐसी क्रीम की जो स्किन को मॉइस्चराइज़ करे, एक ग्लो दे, ब्लैक ना बनाए स्किन को, और इस सन प्रोटेक्शन भी दे दे, तो फिर सोने पे सुहागा हो गया। सो गाइस, आज मैं ये क्रीम लेके आई हूँ, ये सब चीज़ों के साथ आती है, three in one, four in one आप इसको कह सकते हैं। आज हम डिटेल में बात करेंगे इस प्रोडक्ट के बारे में और मैं शेयर करूँगी फीडबैक इस प्रोडक्ट के बारे में, इसको यूज़ करके दिखाऊंगी और शेयर करूँगी इसके कुछ फ़ायदे और नुकसान। सो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करिएगा। कोई क्वेश्चन कोई करिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हुआ है bell button, don't forget to press that. So guys, चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस ये है
मेरा बायोटिक का clear improvement vitamin C and S P F thirty face cream. Guys, Biotique ने अभी रिसेंट में ही कुछ महीने पहले vitamin C रेंज लॉन्च करी, जिसमें फेस सीरम, क्रीम, बहुत सारे टोनर, ये सब कुछ, फेस वॉश, ये सब कुछ लॉन्च किया गया। सारे इनके vitamin C product ट्राई किए और उसमें उनका रिव्यू भी शेयर किया हुआ है, जिनसे मैं इसको ट्राई कर रही हूँ। और बात करें अगर इसके पैकेजिंग के बारे में, तो ये आता है इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में। बॉक्स में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल अच्छे से मेंशन करी है। अंदर आपको मिल जाएगा इस तरीके का प्लास्टिक जार, जो कि आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके का है। ये बायोटिक की ट्रेडमार्क पैकिंग है। इसी तरीके के बहुत सारे टब आते हैं। और अगर बात करूँ कंसिस्ट कंसिस्टेंसी जो है वो बहुत थिक वाली नहीं है, स्किन में जल्दी एब्जॉर्ब हो जाती है। वाटरी टाइप का ये फॉर्मूला है, बिल्कुल वाटरी नहीं है, लेकिन हाँ क्रीम बेस है, लेकिन बहुत पतला वाला फॉर्मूला है, बहुत लाइट वाला फॉर्मूला है और स्किन में बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। जैसे वो साइट्रिक टाइप की है, खट्टी खट्टी सी फ्रेगनेंस है जो कि इस तरीके के vitamin C वाले प्रोडक्ट से आती है। बात करें अगर इंग्रेडिएंट लिस्ट के बारे में, तो गाइस बायोटिक ब्रांड अपना इंग्रेडिएंट लिस्ट हमेशा हाइड करता है। मैंने हमेशा ज़्यादातर मिसिंग होती है और इस प्रोडक्ट में भी इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट मिसिंग है। बस इसमें मेंशन किया गया है कि ये प्रूवन है फॉर सेंसिटिव स्किन और ingredient are from natural origin.
एंड ये farm fresh 100 percent botanical extract से बनाया गया है। ये कहा गया है ये 100 परसेंट वेगन है, organically pure and preservative free है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड फार्मूला है और नो एनिमल टेस्टिंग। तो ये चीज़ें इसमें मेंशन की है। बाकी जो भी मेंशन किया है वो मैं स्क्रीन में दे दूँगी। इंग्रेडिएंट लिस्ट मिसिंग है, वो मुझे चीज़ अच्छी नहीं लगती है। बायोटिक अपनी इंग्रेडिएंट लिस्ट बताए तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। सो गाइज़, अब आते हैं अगर इसके प्राइस के बारे में, तो ये आता है काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस रेंज रखी गई है। आम का टब आता है थ्री फोर्टी रुपीज़ का और शेल्फ लाइफ है थ्री इयर्स की। मैंने इसको अफोर्डेबल इसलिए कहा कि ये नायका में बहुत ही अच्छे रेट में मिल जाता है, जैसे टू फिफ्टी रुपीज़ तक आप इसको पिक कर सकते हैं। नायका में ज़्यादातर सेल चलती है तो आप उस सेल का फ़ायदा उठा सकते हो और इस तरीके के प्रोडक्ट डिस्काउंट में आपको मिल जाएंगे, इसलिए मैंने इसको अफोर्डेबल कहा। सो गाइज़, ये कहता है कि ये power house vitamin C ingredient के साथ आता है। एक सन प्रोटेक्शन क्रीम है SPF थर्टी के साथ आती है, बाकी ये vitamin C cream है। तो एक टू इन वन टाइप की क्रीम। ये जो vitamin C लिया गया है, ये लिया गया है कि ये स्किन के जो भी अनइवन स्किन की प्रॉब्लम होती है, दाग धब्बे, अनइवन स्किन टोन एंड ये सब में ये वर्क करती है। स्किन को इल्यूमिनेट बनाती है। इसमें कोई चंकी ग्लिटर पार्टिकल नहीं है। ये एक इल्यूमिनेशन मतलब कि वो एक नेचुरल वाला ग्लो देने में मदद करती है। बाकी सच कोई क्लेम नहीं दिया गया है, यही ये क्लेम करती है, मतलब कि ये आपके स्किन के डार्क स्पॉट्स को रिमूव करने में मदद करेगी, स्किन के टोन को इवन बनाने में मदद करेगी, एक इल्यूमिनेटिंग ग्लो देने में मदद करेगी। तो ये इसका क्लेम है। यूज़ करने का तरीका, फेस को वॉश करके आप इसको किसी भी टाइम अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं इसको दिन में दो बार यूज़ करती हूँ और मैं रात में सोने से पहले फेस ज़रूर वॉश करती हूँ, तो मैं नाइट टाइम भी इसको अप्लाई करती हूँ। सो गाइस, इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। आपको एक रिज़ल्ट दिखा होगा, इसने कहीं से भी स्किन को चिपचिप और डल नहीं बनाया, डार्क नहीं बनाया, जो मुझे इसकी खास बात लगी। क्रीम को ट्वेंटी डेज़ यूज़ किया है, ये डार्क स्पॉट्स को लाइट करती है, एकदम से आपको वैनिश करते हुए डार्क स्पॉट्स नहीं मिलेंगे। लेकिन मैंने जब फील किया कि मेरे डार्क स्पॉट्स थोड़े हल्के होने लगे, लाइट होने लगे इस क्रीम को यूज़ करने के बाद। मैंने जब इस क्रीम को यूज़ किया, मुझे ये क्रीम कहीं से भी स्किन को डल और डार्क नहीं बनाती नज़र आई। सेंसिटिव स्किन वाले जिनको vitamin C product नहीं सूट करता, उनको शायद इस प्रोडक्ट को यूज़ करने पे सेंसेशन फील हो। मुझे एज सच कोई सेंसेशन फील नहीं हुआ। जब मैंने इसको पाँच दिन यूज़ किया तो मॉर्निंग में मुझे थोड़ी सी स्किन ग्लोई फील हुई। बहुत ज़्यादा तो मैं इल्यूमिनेशन इफेक्ट नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ स्किन को क्लियर बनाने में और हल्की फुल्की अनइवन स्किन टोन पे ये वर्क करता है। तो शायद इसका रिज़ल्ट उतना ज़्यादा हैवी ना हो, लेकिन हाँ ये हल्के फुल्के दाग धब्बों पे वर्क करता है। और मुझे एक बात बहुत अच्छी लगी कि ये सन प्रोटेक्शन भी देता है। तो SPF थर्टी जो एक लाइट सन प्रोटेक्शन होती है वो ये प्रोवाइड करता है। तो मुझे अलग से सन स्क्रीन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। कि मुझे क्रीम में लेयरिंग करना बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि जितना लेयरिंग करो फेस उतना ही डार्क लगने लगता है, चाहे वो मेकअप हो चाहे वो Skincare हो। आप तीन से चार प्रोडक्ट अप्लाई कर ले तो उसके बाद देखो तो फेस ऐसा लगता है कि जैसे काला और चिपचिप लग रहा है, तो वो चीज़ मुझे पसंद नहीं आती पर्सनली। मेरे Skincare रूटीन भी आपने कभी देखे होंगे तो मैं बहुत सारे सीरम, क्रीम, जेल ये सब नहीं अप्लाई करती हूँ। मैं सिंपल Skincare पसंद करती हूँ जिसमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट लगाना ना पड़े। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि ये सन प्रोटेक्शन भी दे रहा है, तो मुझे अलग से सनस्क्रीन लेना और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये skin type की बात करूँ तो ऑयली स्किन वाले इसको ट्राई दे सकते हैं, ड्राई स्किन वाले क्वांटिटी में ज़्यादा लेना पड़ेगा, उतना स्किन को हाइड्रेट और मॉइस्चराइज तो नहीं करेगा। तो मेरा ऑनेस्ट फीडबैक इस प्रोडक्ट के बारे में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन को प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक आप रखिए अपना अपने परिवार का ख्याल।